hello students, आज हम लोग doppler effect का लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे कि जो source है अगर वो मूव करेगा और ऑब्जेक्ट जो आपका जो ऑब्जेक्ट है, जो डिटेक्टर है, वो अगर स्टेशनरी पोजीशन पर रहेगा तो आपका sound waves किस टाइप से सुनाई देगा। फिर हमने सेकंड पार्ट में उसको पढ़ा कि source के जगह अगर observer मूव करने लग जाए और source अगर स्टेशनरी पोजीशन पे हो तो sound waves कैसा सुनाई देगा observer को, और जो source है या जो ऑब्जेक्ट है आपका observer है वो किधर भी मूव कर सकता है। हमने दोनों इक्वेशंस को बना के देखा था बहुत सिंपल तरीके से, और उसको सिमुलेटर पे करके भी देखा था हमने थोड़ा बहुत। तो इस टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे कि अगर source और observer दोनों मूव कर जाएं, मतलब दोनों के दोनों अगर मूव कर रहे हैं इन एनी डायरेक्शन, हो सकता है कि वो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हों, हो सकता है कि वो दोनों सेम डायरेक्शन में मूव करते हों। तो अगर ऐसा होता है आपका तो होगा क्या, आपका जो observer है उसको साउंड कैसा सुनाई देगा, जो कि रियल लाइफ में एक्चुअली ऐसा ही होता है, क्योंकि जो source है, जो ऑब्जेक्ट है आपका, जो source है और जो observer है वो दोनों के दोनों मूव करते हैं। समझ लीजिए कि आप किसी गाड़ी से जा रहे हैं और उधर से कोई गाड़ी आ रही है, दोनों हॉर्न बजा रहे हैं, ऐसा हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि सामने वाला आगे चल रहा है और हॉर्न बजा रहा है, आप भी पीछे चल रहे हैं, आप भी हॉर्न बजा रहे हैं, ऐसा हो सकता है। ट्रेन में तो अक्सर ऐसा देखने मिलता है कि एक ट्रेन इधर से जा रही है आपकी तरफ मान लीजिए, और उधर से एक ट्रेन इधर से आ रही है, दोनों के दोनों हॉर्न बजा रहे हैं। ऐसा भी होता है कभी कभार कि एक ट्रेन ऐसे जा रही है और दूसरा ट्रेन उसको टेक ऑफ कर रहा है, मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि ओवरटेक कर रहा है, टेक ऑफ नहीं बोलेंगे, गलत वर्ड हो गया, ओवरटेक कर रहा है, ऐसा भी ट्रेन में हमने देखा है। तो और इसको हम लोग आपके मोशन में भी इसको देख चुके हैं, इस टाइप के न्यूमेरिकल्स थोड़े बहुत हम लोग बना के देखे हैं, ठीक है। तो पॉइंट ये निकल के आता है कि इसका जो derivation है वो किस टाइप से निकल के आएगा। विजुअलाइजेशन तो आपको हल्का हल्का हो ही रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपके दिमाग में थोड़ा सा विजुअलाइज करने के लिए एक सिमुलेटर पे इन चीज़ों को करके देख लेते हैं, ठीक है, कि अगर observer जो है, जो आपका ऑब्जर्व कर रहा है source वाले को, source से जो भी waves निकल रहे हैं, अगर ऑब्जर्व source भी मूव कर रहा है, observer भी मूव कर रहा है, तो अगर observer तेज मूव करेगा source के मुकाबले तो क्या होगा, अगर observer धीरे मूव करेगा source के मुकाबले तो क्या होगा। देखिए सारे चीज़ों को numerical वैल्यू में कन्वर्ट derivation के थ्रू बताना पॉसिबल नहीं है इस बुक के हिसाब से, एलेवंथ के हिसाब से खासकर, ठीक है। बट इसको हम लोग ऑब्जर्व तो कर ही सकते हैं सिमुलेटर में, तो आपको कम से कम एक दिमाग में एक विजुअलाइजेशन तो बैठेगा ही कि इस टाइप से चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो चलिए सिमुलेटर पे चलते हैं और आपको विजुअलाइज कराते हैं सबसे पहले। ओके ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा सिमुलेटर है, सेम सिमुलेटर यूज़ कर रहे हैं हम लोग प्रीवियस वाले में जो किए थे, पिछले पिछले वीडियो में जो किए थे। बस इसमें कुछ फैसिलिटीज़ हमको एक्स्ट्रा मिली हुई है। मान लीजिए कि हमारा यहाँ पास में source जो है उसकी वेलोसिटी मान लीजिए कि 99 समथिंग कुछ है, और observer जो है इसकी भी वेलोसिटी उतनी ही मान लेते हैं।
थोड़ी सी ज़्यादा हो जा रही है, हाँ अब ओके है, ठीक है। दोनों के दोनों सेम वेलोसिटी से चल रहे हैं अगर, तो देखिए यहाँ पास में source की फ्रीक्वेंसी और परसीव्ड फ्रीक्वेंसी जो observer को मिल रही है दोनों के दोनों बराबर मिल रही है। तो अगर दोनों के दोनों ही सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं तो आपको वेव पैटर्न में देखिए, भले ही ये आपको इसको ध्यान से देखेंगे आप कि इन दोनों के बीच का वेव लेंथ आपका शॉर्ट हो जा रहा है, पर जितना भी ये शॉर्ट हो रहा है उतना ये observer आगे बढ़ के कवर कर ले रहा है। तो इस observer को जब ये वेव मिलेगा, जितना भी ये शॉर्ट हुआ उतना ही इसने कवर कर लिया, इसलिए परसीव्ड फ्रीक्वेंसी पे कोई भी चेंज नहीं आया है। ओके है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पास में वैल्यू को ध्यान दीजिएगा आप बस। उसके बाद देखिए अगर मैं source की वेलोसिटी को थोड़ा कम कर देता हूँ और observer की वेलोसिटी जो है आपकी आ, उसे मैं 100 कर देता हूँ, तो इस टाइम पे source की वेलोसिटी कम है और observer तेजी से जा रहा है, तो क्या होगा देखिए। तो आपको क्लियरली पता चल रहा होगा कि observer तेज जा रहा है और source की वेलोसिटी कम है, ठीक है। तो जरूर इसको थोड़ा देरी में मिलेगा वेव, देरी में मिलेगा तो फ्रीक्वेंसी जो है वो घट जाएगी, टाइम जो है बढ़ जाएगा, ठीक है। तो देखिए हमको भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। देखिए source भले इधर मूव कर रहा है पर observer इतनी तेजी से जा रहा था कि इसको जो फ्रीक्वेंसी मिली वो लेट मिली। अभी कंडीशन को चेंज करते हैं। मान लीजिए कि source तेजी से जा रहा है, 100 की स्पीड से जा रहा है और observer जो है वो आपका काफी कम हो गया उसकी वेलोसिटी। ऐसा भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अभी देखिए फ्रीक्वेंसी कैसे वर्क कर रही है। देखिए observer धीरे धीरे जा रहा है, source की वेलोसिटी काफी तेज है इसके मुकाबले, तो देखिए फ्रीक्वेंसी देखिए हाई हो गई, मतलब observer को जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो काफी ज्यादा मिलेगी एज कंपेयर टू प्रीवियस जो आपका ये 343 हर्ट्ज जो साउंड वेव का फ्रीक्वेंसी दिया था गया था उसके मुकाबले देखा जाए तो, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी डिफॉल्ट दी गई है यहाँ पास में, नॉर्मली ncert पे 330 दिया रहता है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, स्पीड ऑफ साउंड 343 है या 330 है, ओके है। जो भी प्रेजेंटली ncert में दिया है उसी को आप फॉलो करिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा वो। तो अब ये ओके है। अभी अगर ऐसा होता कि observer तो काफ़ी कम होता सबसे पहला, छोड़िए पहले इसको देख लेते हैं ज़्यादा कि observer आपका इधर से इधर मूव कर रहा है और साउंड तो इधर मूव कर रहा है, दोनों के दोनों सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं बट अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो क्या होगा? फ्रीक्वेंसी देखिए कितनी हो गई, जस्ट डबल के आसपास। देखिए ये इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है, देखिए फ्रीक्वेंसी कितनी हाई हो गई। और दोनों के दोनों अगर इसको मैं एक इधर और एक इधर जा रहा था, दोनों दोनों अपोजिट था, था कि नहीं? अगर मान लीजिए ये इधर चले जाए और ये वाला इधर चले जाए तो क्या करते हैं, इसको नेगेटिव कर देते हैं 100, और इसको पॉजिटिव हंड्रेड कर देते हैं। बस मैं आपको अलग-अलग तरीके से बता रहा हूं, बस ऑब्जर्व करिए आप। देखिए एक इधर और एक इधर, तो फ्रीक्वेंसी जस्ट हाफ होने के आसपास आ गई है, देखिए 188 के आसपास आ गई है, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। तो आपको अब थोड़ा बहुत तो विजुअलाइज हो ही रहा होगा कि एक्चुअल में फ्रीक्वेंसी कैसा बिहेव कर रहा है, अगर source इधर मूव करे, observer इधर मूव करे, इस टाइप की कंडीशन है, ठीक है। अभी मान लीजिए कि observer बहुत ही धीरे धीरे चल रहा है, धीरे मतलब कि इतना धीरे, मान लीजिए पाँच या दस मीटर के हिसाब से चल रहा होगा, दस के हिसाब से समझ लेते हैं, पर source काफ़ी तेजी से जा रहा है, मान लीजिए 686 या 500 के आसपास जा रहा है, इसके मुकाबले source observer के मुकाबले काफ़ी तेज जा रहा है। तो साउंड देखिए कैसे बिहेव कर रहा है, देखिए साउंड जो इसको वेव मिलेगा observer को, वो कैसा बिहेव मिलेगा, देख रहे हैं। इस पे जब वेव इसने छोड़ा उससे तेज source जा रहा है। तो ये भी सिनारियो आपको रियल लाइफ में मिलता होगा। मान लीजिए कि कोई रॉकेट जब उड़ता है या फिर जो आपका हवाई जहाज एरोप्लेन है वो जब उड़ते हैं, आपके नज़दीक से जब जाते हैं, ठीक है, तो उनका स्पीड इतना तेज रहता है कि साउंड उससे पीछे पीछे आता रहता है। तो रॉकेट चला जाएगा, रॉकेट मतलब एरोप्लेन चला जाएगा और साउंड उसके बाद आता है, ऐसा हमको मिलता है सिनारियो। तो इसको आप अगर एयरक्राफ्ट वाले के आस सिटी के आसपास में रहते होंगे, मतलब उसके एरिया के आसपास रहते होंगे, तो आपको जरूर दिखाई देता होगा। जो फाइटर प्लेन्स ऊपर से उड़ते हैं, ठीक है, तो फाइटर प्लेन्स जो उड़ते थे तो फाइटर प्लेन चले जाते हैं, उसके बाद पीछे से साउंड आता है, उनका स्पीड इतना तेज रहता है। तो ये चीज़ें आपको सिनेरियो फाइटर प्लेन्स में सबसे ज़्यादा मिलेगा एज कंपेयर टू एरोप्लेन के मुकाबले। फाइटर प्लेन काफ़ी तेज चलते हैं, तो उनमें ये सिनेरियो ज़्यादा आपको मिलने वाला है। अब ऐसा भी हो सकता है कि इसके waves को देखिए मैं थोड़ा कम कर देता हूँ, 343 कर देता हूँ। इसको इसलिए किया हूँ, देखिए अभी समझ में आ जाएगा आपको। <clears throat> देखिए परसीव्ड फ्रीक्वेंसी जो मिल रही है इसको, ये कितना मिल रही है, इन्फिनिटी, बहुत ही ज़्यादा मिल रही है इसको। मैं तो इससे क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि source और इसकी फ्रीक्वेंसी को मैंने, source फ्रीक्वेंसी जो था इसमें से जो निकल रहा था, और इसको तो मैंने जीरो ही कर दिया, लगभग लगभग जीरो मान लीजिए, ज़्यादा बेटर है। देखिए तो जैसे जैसे source जा रहा है उसी पॉइंट पे waves निकल रहे हैं, उसी पॉइंट पे, तो इसका जो मल्टीप्लिकेशन है देख रहे हैं इस पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा हाई है, क्रस्ट लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो परसीव्ड फ्रीक्वेंसी भी आपको इन्फिनिटी के आसपास ही मिलने वाली थी वैसे तो। तो देखिए अब थोड़ा सा ठीक लग रहा है, ये डाटा उतने अच्छे से सिमुलेटर नहीं बता पा रहा है, लगभग लगभग इन्फिनिटी के आसपास इसको मिलने वाली है, लगभग लगभग, क्योंकि एक के पीछे दूसरे का जो वेवलेंथ है वो बहुत ही छोटा है। अगर वेवलेंथ काफ़ी छोटा है समझ रहे हैं? तो फ्रीक्वेंसी कितनी ज़्यादा हाई होगी, मतलब इन्फिनिटी के आसपास। इसमें उतने अच्छे से बता नहीं पा रहा है, ये कैलकुलेट उतने अच्छे से नहीं कर पा रहा है, पर एक्चुअल में होगा वैसे है का वैसे ही जैसा मैं बता रहा हूँ आपको। देख रहे हैं, पहुँचने से पहले वाला है, जब जा रहा है दूर, ठीक है, तो शायद ये सही है बता रहा था, ये जो फ्रीक्वेंसी अभी बता रहा है ये इसको इधर से जब मिल रही है वो वाला बता रहा था, पर जब ये इधर से जा रहा था तब देखिए इन्फिनिटी के आसपास है। देखिए यहाँ पास जब चला जा रहा है, देखिए जब चला जा रहा है तो ये पीछे वाला फ्रीक्वेंसी को बता रहा था, मेरे से भी थोड़ा मिस्टेक हो गया, पर आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। ये जो दिख रहा है आपको इस टाइप की waves, इसको सोनिक बूम भी बोलते हैं बहुत लोग। जब इसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा तेज हो जाए, सोनिक बूम, देखिए बहुत तेजी से जा रहा है, waves पीछे आ रहे हैं, इसे हम सोनिक बूम्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। मतलब जिसमें जो waves हैं, जो साउंड का वेव है वो पीछे पीछे आता है और source आगे चला जाता है। आई होप आपको इस सिमुलेटर से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिला होगा विजुअलाइजेशन करने में कि sound waves जो है वो किस टाइप से चल रहे हैं, ठीक है। नेट में आपको ये सिमुलेटर आसानी से मिल जाएगा और आप इसको खुद से भी करके देख सकते हैं, ठीक है। चलते हैं फिर से बोर्ड की तरफ में। ओके ओके स्टूडेंट्स, तो अब हम लोग इसको बोर्ड में करके देखते हैं और बोर्ड में बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग करेंगे, जितना बुक में दिया गया है उतना ही करेंगे, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे और एक क्वेश्चन भी सॉल्व करके देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि observer is moving and source is also moving, दोनों मूव कर रहे हैं, source is also moving. तो हम क्या करेंगे, एक लाइन ले लेते हैं और इसको हम लोग मान लेते हैं observer, और इसकी पोजीशन मान लीजिए ओ वन पोजीशन पे है ये। सेकेंड यहाँ पास में एक source है जो कि इस साइड में ही मूव कर रहा है और इसकी वेलोसिटी वी एस मान लीजिएगा, ठीक है, और इसकी वेलोसिटी वी ओ मान लीजिएगा। देखिए पिछले बार जो मैंने न्यूमेरिकल आपका derivation बताया था उसमें फ्रीक्वेंसी और वेलोसिटी वी वी जैसा ही दिखाई दे रहा था, तो इसमें काफ़ी कंफ्यूजन हो रहा था। तो इस बार फ्रीक्वेंसी को हम लोग न्यू ना बना के एफ बना लेंगे, तो उससे कंफ्यूजन थोड़ा दूर हो जाएगा, ठीक है। ये भी इधर डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये भी इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है, इसकी पोजीशन एस वन मान लीजिए आप, ओके है, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट है इसका, इस स्टार्टिंग पॉइंट पे इसका समय कितना लगेगा, तो देखिए क्या हुआ कि इस पॉइंट पे, अब इसकी कुछ डायरेक्शंस को भी हम लोग चेक कर लेते हैं। मान लीजिए कि ये एस वन या ये वी जीरो वन है, अगर ये राइट साइड मूव करेगा तो इसे हम पॉजिटिव डायरेक्शन के नाम से बोलेंगे, अगर ये वाला इस साइड या ये वाला इस साइड होगा तो इसको हम नेगेटिव डायरेक्शन में लेंगे, ठीक है। इस नोटेशंस को थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा।
ठीक है, अभी मान लीजिए कि ये source मूव करना चालू किया और ये observer भी मूव करना चालू किया, ठीक है। तो होगा क्या कि जब ये मूव करना चालू किया उससे पहले इसने एक वेव रिलीज कर दिया, तो उसका जो क्रस्ट पार्ट है, जिसको कंप्रेशन पार्ट भी बोला जाता है, उसको इसने रिलीज कर दिया यहां से ऐसे, ठीक है, यहां से रिलीज कर दिया। अब ये वाला इस observer को सुनाई देगा थोड़ी देर बाद, जितना भी देर बाद इसको सुनाई देना है। तो मान लीजिए कि टी वन समय बाद में इसको ये सुनाई दिया, ये वाला वेव टी वन समय में सुनाई दिया। तो यहां से यहां का जो डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया होगा वो यहां से यहां तक का ट्रैवल किया होगा स्टार्टिंग में, ये उसको ले लेते हैं एल, ठीक है। पर हुआ क्या यहां पास में कि ये observer इधर मूव करना चालू कर दिया। तो अगर ये observer इसको मूव करना चालू कर दिया, और ये ट्रैवलिंग का मतलब ये नहीं है ना कि ये वेव यहाँ पहुंच जाता है, होता क्या है कि यहाँ पास में जितने भी एयर के पार्टिकल्स हैं उनको ये वेव एनर्जी दे देता है। तो इस पार्टिकल की जो वेव होती है, पार्टिकल जो एयर पार्टिकल्स है, इनकी जो वेलोसिटी होती है इसे हम v बोलते हैं। देखिए, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये वाले जो होते हैं, ये waves हैं, ये इन पार्टिकल को एनर्जी दे देते हैं, और ये observer जब यहाँ आता है और इन पार्टिकल के पास में जो भी एनर्जी होती है वो उसको सुनाई देती है कि इस, हाँ ये साउंड वेव इसको इतनी एनर्जी दे के गया था और ये हमको सुनाई देता है, इसी टाइप से होता है। तो टी वन समय में इसने इतना डिस्टेंस कवर किया। एक्चुअली होगा क्या यहाँ पास में, इसको देखिएगा, बुक में तो एल ही लिखा है तो हम भी एल लेके चल रहे हैं फिलहाल में, बट वैसे तो साउंड वेव काफी तेज होगा as compare to the observer के मुकाबले। Observer sound wave की इतना तो ट्रैवल नहीं कर पाएगा फिलहाल में, तो इसीलिए होगा क्या कि इसको हम डिस्टेंस एल ही मान के चलेंगे, बट ऐसा होगा कि ये जब ये यहां से यहां पहुंचने वाला होगा तो ये observer जब मूव करेगा तो मान लीजिए कि ये वाला वेव इसको यहीं मिल जाए, इसका एनर्जी लेवल जो ट्रांसफर कर रहा है जो ये, ठीक है, वो इसको यहीं पास मिल जाए, तो इसने एल डिस्टेंस कवर नहीं कर पाएगा। तो होगा क्या, पर हम लेंगे एल ही, ठीक है, तो इसको ये यहीं पास मिल जाएगा क्योंकि ये तो इधर मूव कर रहा है। पर वेलोसिटी में जो हम लोग इसको source को स्टेशनरी मान के चलते थे और इसको खाली मूव करवाते थे, तो खाली इसमें इसको स्टेशनरी मान के चलते थे, तो इसका एयर पार्टिकल का जो भी एनर्जी लेवल का वेलोसिटी होगा, ठीक है, वही इसको मिलता था। पर यहां पास में ये भी मूव कर रहा था, तो इसके मूव करने के कारण, इसके इधर मूव करने के कारण इसकी वेलोसिटी जो लेंगे हम वो v प्लस वी जीरो ले लेंगे। देखिए, क्योंकि ये इसको इधर और ये वाला वेव की एनर्जी इस साइड, और जब दोनों के दोनों अपोजिट डायरेक्शन में रहते हैं तो उनकी वेलोसिटी ऐड हो जाती है। तो टी वन क्या होगा, L upon V plus V zero. मैं इस बात से बिल्कुल संतुष्ट हूं कि आप बोल सकते हैं कि ये एल डिस्टेंस ट्रैवल नहीं करेगा, पर हम एक कंसिडरेशन लेके चल रहे हैं कि ये एल डिस्टेंस ट्रैवल तो नहीं कर रहा है पर काफी क्लोज टू द एल पहुंच रहा है, इसलिए हम इसको एल लेके चल रहे हैं। ओके है, ठीक है। उसके बाद थोड़ी देर बाद, कितना देर बाद, टी जीरो समय बाद में ये source यहां पहुंच गया होगा एस टू पे, और ये observer यहां पहुंच गया होगा टी जीरो समय पे। तो observer कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा, observer V zero T zero distance travel किया होगा। देखिए velocity into time is distance, और इसने कितना ट्रैवल कर लिया होगा, इसने किया होगा वी एस टी जीरो, इतना डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया होगा इसने भी, किया होगा कि नहीं किया होगा, ठीक है। तो ये जब यहां से छोड़ेगा वेव को, जब ये यहां से वेव को छोड़ेगा तो हम क्या लेंगे इसको, टी टू, ठीक है। जब टी टू समय पे जब ये वेव छोड़ेगा और इस observer को मिलेगा, इस वाले observer को मिलेगा, तो हम फॉर्मूला क्या लेते हैं, टी जीरो प्लस यहां से यहां तक का डिस्टेंस हम मान के चल रहे हैं एल, पर ये कंप्लीटली एल तो हो नहीं सकता है क्योंकि इसने भी कुछ डिस्टेंस ट्रैवल किया, इसने भी ट्रैवल किया, तो इसने एक्स्ट्रा कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया वेव ने, तो वो वेव का डिस्टेंस जो ट्रैवल किया एक्स्ट्रा उसको हम लेंगे एल प्लस कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा। अब इसमें एक लॉजिकल चीज है, ऐसा होगा कि मान लीजिए कि ये जो observer है ये इसने स्लो थोड़ा सा गया और source वाला थोड़ा तेज से गया होगा, इसकी स्पीड ज्यादा होगी source की एज कंपेयर टू इस observer के मुकाबले। अगर ऐसा होगा तो जो वेलोसिटी है उसको मैं लिखूंगा relative velocity V S O dot कितना समय लिया होगा T zero divide by divide by, देखिए ये, ये तो आगे बढ़ ही रहा था, ये वेव जैसे ही छोड़ा होगा, तो वेलोसिटी यही वाला लेना है आपको, v प्लस वी जीरो, ना कि खाली v वाला लेना है, इसको ध्यान रखिएगा। खाली v वाला लेंगे तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि observer स्टेशनरी पोजीशन पे है, पर observer स्टेशनरी पोजीशन पे नहीं है, वो भी मूव कर रहा है इस वेव के अपोजिट डायरेक्शन में, इसीलिए ये सम लेंगे इसको, ठीक है। टी जीरो वाले मैंने आपको बताया भी था पिछले वाले वीडियो में भी, टी जीरो का मतलब है कि इतने समय में ये यहां से यहां पहुंचा, ठीक है, पर जब इसने पिछला वाला वेव को छोड़ा होगा तो इसने जितना भी ट्रैवल किया, समझ लीजिए इसने जब इसको छोड़ा होगा और ये वाला टी समय में ये वाला समझ लीजिए यहां से छोड़ा होगा तो इसको यहां तक पहुंचा होगा, पर हमको क्या चाहिए रहता है, हमको चाहिए रहता है यहां से यहां तक का टी, मतलब ये वेव के बाद ये वेव जब भी पहुंचेगा सेकंड वेव कितनी देर बाद पहुंचने वाला है, टी जीरो नहीं लेते, टी जीरो तो मतलब कि इतने देर बाद इसने सेकंड वेव को छोड़ दिया था, ठीक है, मतलब पहले वेव के बाद में सेकंड वेव को छोड़ दिया वो टी जीरो है। पर टी जो है यहाँ पास में कि एक वेव के बाद दूसरा वेव इस observer के कानों पे कब पड़ेगा वो है टी, तो इसके लिए टी जीरो को यहाँ पास में ऐड किया जाता है, ठीक है।
ठीक है, तो अब इसके कैलकुलेशन को हम थोड़ा सा बनाते हैं। तो मान लीजिए अब इसमें भी कि ये टी टी टू तो है ही, जो कि सेकंड क्रस्ट जो है, सेकंड कंप्रेशन इसके कानों पे कब पड़ेगा। अगर एन नंबर ऑफ क्रस्ट पड़ेंगे तो उसको एन से क्या करते हैं हम लोग, प्लस कर लेते थे, तो इसको हम लोग N T N plus one के फॉर्म में लेते थे। एज ए ncert के फॉर्म में चल रहे हैं इसलिए मैं ऐसा कर दे रहा हूँ। और ये एन टी जीरो लेते थे। एन प्लस वन क्यों किए थे, क्योंकि एक नंबर भी आगे बढ़ाएंगे तो दो क्रस्ट सुनाई देता था, इसलिए एन प्लस वन के फॉर्म में चल रहे हैं। एल प्लस इसको क्या लेंगे, आ, ये ऐसा था ना, पूरे पे था ये, my mistake. V S O, S O relative velocity है, इसको कैसे लिखा जाता है, अगर source की स्पीड ज्यादा है तो हम इसको लिखेंगे V S minus V zero dot T zero upon V plus V zero, और ये भी इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, इसको इक्वेशन वन और इसको इक्वेशन नंबर टू मान लीजिए। अब एन नंबर ऑफ क्रस्ट कितने आएंगे और इतने समय में आएंगे, तो उसका टाइम इंटरवल हमको निकालना पड़ेगा कि एक क्रस्ट के बाद दूसरा क्रस्ट उसको कब सुनाई दे रहा है। इसका टाइम इंटरवल अगर निकालेंगे एन नंबर ऑफ क्रस्ट के फॉर्म में, ठीक है, तो देखिए कैसे निकालते हैं टाइम इंटरवल। इसको हम लोग पहले भी कर चुके हैं। मेन चीज था कि ये समझना था कि v प्लस वी जीरो क्यों है यहाँ पास में, इसको मेन समझना था। और सेकेंड चीज यहाँ पास में था कि रिलेटिव वेलोसिटी हमको लेना था। बाकी मैथमेटिकल कैलकुलेशन पूरा का पूरा प्रीवियस वाले जो derivation हमने किया था वैसा का वैसा ही है। टाइम इंटरवल के लिए क्या है, T N plus one minus T of one, तो अपॉन एन के फॉर्म में लेंगे तो ये आएगा एन टी जीरो प्लस, इसको इसके नीचे लेंगे तो L upon V plus V zero plus N V S minus V zero upon V plus V zero T zero minus, इसको लेंगे L upon V plus V zero, ये और ये कैंसल, अपॉन में एन रहेगा। ठीक है, अब देखिए इसको क्या करेंगे, N T zero plus N V S minus V zero upon V plus V zero T zero upon N. N को भी बाहर निकाल लीजिए, टी जीरो को भी बाहर निकाल लीजिए, तो एन टी जीरो को बाहर निकालेंगे तो आएगा one plus V S plus V S minus V zero upon V plus V zero, okay है, upon N, N N cancel, okay ठीक है। तो हमारे पास में जो फॉर्मूला निकल के आएगा वो आएगा टी के लिए। इसका डिफरेंस जो है कि कितने देर बाद सेकंड क्रस्ट हमको मिलने वाला है वो टी है, तो टी इक्वल टू आएगा टी जीरो, और ये वैल्यू निकल के आएगी, अगर इसका एलसीएम लूंगा तो ये आएगा v plus V zero plus V S minus V zero upon V plus V zero. Okay है, आगे सॉल्व करते हैं। तो इसमें से ये और ये कैंसिल हो गया तो बचेगा v plus V S upon V plus V zero और ये t। ठीक है, अब कंफ्यूजन नहीं होने के लिए कि फ्रीक्वेंसी को न्यू लेंगे हम लोग, तो इसको क्या करेंगे हम f मान लेते हैं। तो इसको f मानेंगे तो ये वन अपॉन एफ हो जाएगा, इसको मानेंगे तो वन अपॉन एफ जीरो हो जाएगा, और ये तो उतना का उतना ही है। अब इसको उल्टा कर दीजिए तो ये बनेगा f, जिसको हम लोग न्यू के फॉर्म में बोलते हैं, इसको लेंगे एफ ऑफ जीरो और इसको उल्टा कर देंगे तो v plus V zero upon V plus V. इसको उल्टा करने का मतलब क्या है, क्योंकि t जो होता है वो फ्रीक्वेंसी के उल्टा होता है। ठीक है, तो मैंने न्यू इसलिए नहीं बनाया कि कंफ्यूजन ना हो। पिछले वाला वीडियो में मैंने देखा कि हो सकता है कि आपको कंफ्यूजन होगा। ठीक है, अब हो सकता है क्या है, मुझे लगता है कि सेवेंटी परसेंट चांसेस है कि आपको कंफ्यूजन हो जाए कि ये वी जीरो और ये वाला इसमें दोनों में आप रिलेट ना कर पाए, क्योंकि अब मैं भी ncert जब पढ़ा था तो मुझे भी बड़ा कंफ्यूजन होता था कि ये दोनों जगह में एक ही चीज़ ले रहा है तो एक चीज़ कैसे है। तो ये वेलोसिटी है और ये आपका फ्रिक्वेंसी है, इसको आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो this is the final equation of Doppler effect when the source is moving and observer is also moving. ठीक है, अब देखिए जो मैंने चूज किया था इस पे ये वैल्यूज को आप चेंज कर सकते हैं, क्योंकि अभी मैंने source को ज्यादा वेलोसिटी पे लिया था एज कंपेयर टू observer के। अगर observer ज्यादा तेज चल रहा है एज कंपेयर टू source के मुकाबले, तो ये वाला वेलोसिटी का जो फॉर्मूला है इस पे आपको थोड़ा सा चेंज मिलेगा, रिलेटिव वेलोसिटी के पॉइंट पे देखा जाएगा तो। ठीक है, क्योंकि हमको रिलेट करना है ना दोनों को, दोनों में से इस क्या डिफरेंस आ रहा है। तो अगर source आगे निकल, ये observer आगे निकल गया तो ये V zero minus V S के फॉर्म में बन जाएगा, क्योंकि दोनों के डायरेक्शन तो सेम है। अगर अपोजिट होती तो प्लस हो जाता। ठीक है, तो ज़्यादा में से कम वाले को हम सिंपल सी बात है माइनस कर देंगे तो हमको रिलेटिव मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ एक रिलेटिव टर्म जुड़ जा रहा है बस। वैसे तो पुराने वाला जो derivation था जो किए थे उसमें भी रिलेटिव वर्ड था, पर उसमें एक जो ऑब्जेक्ट है वो आपका स्टेशनरी पोजीशन पे था, तो उसकी वैल्यू हम जीरो ले लेते थे, तो जीरो लेने के कारण वो यहाँ पास में दिखाई नहीं देता था, बस हमको रहता तो था ही वो भी। ओके है, ठीक है, तो ये सिंपल से एकदम derivation था। आई होप आपको अब ये क्लियर हो गया होगा derivation, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ये मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू एक है। मेन था कि आपको ऑब्जर्व होना चाहिए, इमेजिनेशन बैठनी चाहिए कि source मूव कर रहा है, observer मूव कर रहा है, तो इसको आप सिमुलेटर में आपने जो देखा अभी वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि किस टाइप से waves observer को सुनाई दे रहे होंगे, मतलब सुनाई किस टाइप से मतलब आ रहे होंगे उस टाइप से। ठीक है, क्योंकि सिमुलेटर पे साउंड इफेक्ट तो नहीं था तो मैं नहीं बोल सकता कि सुनाई दे रहा होगा, बट आपने waves तो देखा कि किस टाइप से waves मिल रहे हैं। ओके है, ठीक है, तो इसको क्लियर करते हैं और एक छोटा सा numerical को भी सॉल्व करते हैं। ठीक है, ओके ओके स्टूडेंट्स, तो आपको यहाँ पास में एक numerical दिखाई दे रहा होगा। तो numerical में बोल क्या रहा है आपको? Numerical में बोल रहा है कि एक रॉकेट है जो एक observer की तरफ मूव कर रहा है और रॉकेट से काफ़ी ज़्यादा साउंड्स निकल रहा है। अब वो साउंड जब observer के कानों पे पड़ेगा तो उसको जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी साउंड की वो कितनी मिलने वाली है, पहला। सेकंड चीज, रॉकेट में एक डिटेक्टर लगा हुआ है और रॉकेट में जो डिटेक्टर लगा हुआ है तो जब साउंड्स observer को पड़ता है तो observer को पड़ने के बाद वो रिटर्न भी आता है इको की फॉर्म में। जैसे कि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो यहाँ के आजू बाजू की जो भी दीवारें हैं तो मेरे साउंड जब माइक पे पड़ता है तो साथ ही साथ इस दीवारों पे भी पड़ता है और वो रिफ्लेक्ट होके आते होंगे और माइक पे फिर से पड़ते होंगे, तो शायद आपको माइक में हल्का इकोपन भी मिलता होगा। तो वह वैसे ही कुछ कंसेप्ट है ये भी कि रॉकेट के साउंड जब पड़ता होगा तो वो इको के फॉर्म में रिटर्न भी आता है। तो वो जब रिटर्न आता है तो रॉकेट को पड़ रहा था, जब रॉकेट को वो इको के फॉर्म में पड़ा, ठीक है, तो रॉकेट के डिटेक्टर को कितना फ्रीक्वेंसी मिला इसको भी हमको निकाल के देखना है। अब रॉकेट की कुछ स्पीड है, रॉकेट की स्पीड 200 मीटर पर सेकंड के हिसाब से है, जो कि साउंड वेव के थोड़ा बहुत नज़दीक में भी है। साउंड वेव देखिए, अब जो आपका क्वेश्चन है उसमें 330 मीटर पर सेकंड लिया गया है। इस, आ, इसको हम लोग जब सिमुलेटर पे देखे थे तो 343 था, तो एग्जैक्टली 330 टू 343 के आसपास में ही रहता है वो, ठीक है। तो वो डिपेंड करेगा, अगर कभी कभार ऐसा होता है कि कांस्टेंट वैल्यू ऊपर नीचे हो जाए तो वो आपको बुक में दे देता है कि इतना ही लीजिए बुक में, ठीक है। तो ncert के हिसाब से ही वैसे चलिएगा, क्योंकि सिमुलेटर पे 343 दिया था, पर बुक में क्या कर रहा है कि 330 लेके चल रहा है, तो आपको 330 ही लेके चलना है, जिससे आपका मैथमेटिकल कैलकुलेशन में कंफ्यूजन ना हो। तो हम लोग गिवन वैल्यूज लिख लेते हैं यहाँ पास में। तो गिवन वैल्यू में क्या दिया हुआ है, पहले सबसे पहले रॉकेट की स्पीड कितना दिया गया है, 200 मीटर पर सेकंड, यही दिया गया है, ठीक है। फिर उसके बाद में sound of air, sound of air या फिर स्पीड बोल सकते हैं, स्पीड जो है आपका वो कितना है, वो है 330 मीटर पर सेकंड। फिर रॉकेट जो फ्रीक्वेंसी निकाल रहा है वो कितना होगा, ठीक है। तो हम लेंगे रॉकेट की जो वेलोसिटी है वी एस के फॉर्म, इसको एफ एस ले लेते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा। रॉकेट जो फ्रीक्वेंसी निकाल रहा है वो है 1000 हर्ट्ज, ठीक है। रिसीवर जो observer है उसको कितना फ्रीक्वेंसी मिलेगा, तो वी ऑफ ओ हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। प्लस हमको एफ ऑफ आर भी फाइंड आउट करना है, रॉकेट को दोबारा जो फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी वो कितना निकल के आएगी, ओके है। तो हमारे पास में बहुत सिंपल सा एक फॉर्मूला है। क्या है फॉर्मूला, देखिए फॉर्मूला हमारे पास में एफ ऑफ जीरो निकालना है ठीक है, observer को जो डिटेक्ट हो रहा है, रॉकेट की जो फ्रीक्वेंसी है इसको ले लीजिए, plus one minus V S upon V source, मतलब कि जो source मतलब कि जो रॉकेट छोड़ रहा है, आप जो वी वेलोसिटी होगी इसकी, चाहे तो आप इसको वी आर भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पास में, क्योंकि ये रॉकेट का है तो इसको आप वी आर नोटेशन ले सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लेना चाहते हैं। यहाँ पास में माइनस वन लिया जाएगा। अब इसको समझिएगा, यहाँ पास में एक ट्रिकी पॉइंट लिया गया है as compare to the numerical के फॉर्म में लिया गया है। होता क्या था कि जब हमने इसका derivation किया था, ठीक है, तो उस टाइम पे source की जो वेलोसिटी थी वो काफी कम थी एज कंपेयर टू इस वी के मुकाबले, जो velocity of sound of air जो है हमारा, velocity of sound of air में जो भी वेलोसिटी थी उसके मुकाबले source की वेलोसिटी काफी कम थी। तो उसके लिए क्या करते थे कि माइनस वन को हम लोग बाइनोमियल के टर्म पे लेके इसको अंदर ले लेते थे, ऐसी करते थे, ठीक है। बट यहाँ पास में क्या करना है हमको कि हमको इस वे में नहीं जाना है कि इसको अंदर लिया जाए यहाँ पास में, इसकी जगह हम क्या करेंगे कि क्योंकि वी आर जो है वो साउंड के काफी नजदीक है, देखा जाए तो 50% से ज्यादा है इसकी वेलोसिटी, तो हम तो इसको नेग्लेक्ट तो कर नहीं सकते, नेग्लेक्ट नहीं करेंगे तो इसको हम इसी फॉर्म में रहने देंगे और इसी फॉर्म से हम आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। तो ये है आपका थाउजेंड वन माइनस, अब ये जो वी आर आप देख रहे हैं, अगर ये दूर जाता observer के तो पॉजिटिव डायरेक्शन होता। देखिए अगर यहाँ observer है, रॉकेट अगर दूर जाता तो पॉजिटिव ले गए थे, पास आ रहा है तो इसको हम नेगेटिव लेंगे, ठीक है। तो ये लेंगे minus two hundred divide by V, मतलब कि थ्री थर्टी, और ये माइनस वन तो रहेगा ही रहेगा। ओके है, ठीक है, कुछ गड़बड़ है क्या? यस, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, बाय मिस्टेक। जब ये माइनस वन अंदर आता था तब हम लोग नेगेटिव लेते थे, क्योंकि observer दूर जा रहा है तो ये पॉजिटिव रहता था, माइनस वन आके नेगेटिव बन जाता था, ठीक है। आ, यही गड़बड़ी मुझे भी लग रहा था, ठीक है। जब आप लोग बार बार क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपको भी खुद फीलिंग आ जाएगा। जैसे क्वेश्चन बनाते हैं हम लोग, ठीक है, तो हमको ऑटोमेटिक फील आ जाता है बीच में कि नहीं कहीं ना कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। और ये तब फील आता है जब आप बहुत सारे क्वेश्चंस बनाएंगे। जनरली क्या होता है कि स्टूडेंट लोग क्वेश्चन बनाते हैं पर ध्यान नहीं देते, सिर्फ कैलकुलेशन करते जाते करते जाते हैं। तो ऐसा एहसास हो जाता है कभी कभार बीच में भी कि क्वेश्चन आप बनाते बनाते आपको लगता है कि नहीं यार कहीं तो कुछ गड़बड़ हो रहा है यहाँ पास में, ऐसा फीलिंग आता है। जब आपका कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आपको ऑटोमेटिक फील आ जाता है। देखिए मैंने कैसा एहसास लगाया कि कहीं गड़बड़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मैंने इस टाइप से एहसास लगाया कि रॉकेट तो नज़दीक आ रहा था, नज़दीक आ रहा था तो साउंड जो है वो बढ़ने वाला था। साउंड अगर बढ़ने वाला था और अगर ये नेगेटिव होता ठीक है। तो ये वैल्यू इसके पास जाता और ये नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता और इस पूरे की वैल्यू ज़्यादा हो जाती, और ये माइनस के कारण जब मैं इसको रिवर्स करता तो 330 डिवाइड बाई इसकी पॉजिटिव वैल्यू मतलब 530 के आसपास आती लगभग, और 530 जो है वो नीचे आता, ये ऊपर आता, तो इसकी वैल्यू जो आती, रेशियो जो आता वो कम होता, कम होता तो इससे मल्टीप्लाई होता तो इसकी वैल्यू भी कम होती, और जो इसको सुनाई देता observer को उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती। पर ऐसा तो होने वाला नहीं था, क्यों? क्योंकि ये तो नज़दीक आ रहा था ना, और नज़दीक आ रहा था तो फ्रीक्वेंसी तो बढ़नी थी। ये कंसेप्ट के ऊपर में है कि हमारे कंसेप्ट क्लियर है तो इसलिए हमें अच्छे से समझ में आता है ये बात। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर पकड़ लिया कि नहीं ये पॉजिटिव होगा, नेगेटिव नहीं होगा। ओके है, तो derivation जब आप करते हैं तो आपको ऑटोमेटिक फीलिंग आने लग जाता है, ठीक है, ठीक है। तो अब ये कैलकुलेशन में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। observer को जितना साउंड सुनाई देना है वो तो अब हम निकाल के ही रहेंगे, 1000, और ये जब ऊपर जाएगा तो ये माइनस है तो ये आएगा 330 minus two hundred divide by 330, और ये माइनस वन, और ये आएगा 1000, और इसको माइनस करेंगे तो ये आएगा अराउंड 130 डिवाइड बाई 330 के पावर माइनस वन, उल्टा कर दीजिए तो आएगा 330 डिवाइड बाई 130। ओके है, तो ये जीरो और जीरो कैंसिल, तो थर्टीन वन जा थर्टीन टू जा, तो ये बन जाएगा ट्वेंटी सिक्स। थर्टी थ्री से डिवाइड अगर करते हैं तो ट्वेंटी सिक्स, तो थर्टीन में से सिक्स गया तो बचा सेवन, ठीक है, जीरो आया। अब ये सेवेंटी है तो मेरे अंदाज से फाइव से जाना चाहिए, ठीक है, पॉइंट लगा दीजिए यहाँ पास में, तो फाइव से करेंगे तो ये लगभग सिक्सटी फाइव होता है, फिर से फाइव आएगा जीरो फिफ्टी हो जाएगा यहाँ पास में, ठीक है। तो ये लगभग आपका किससे जाएगा, ट्वेंटी सिक्स थ्री से जाएगा ये, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये बचेगा टेन में से नाइन गया वन, और ये one eleven, one hundred ten, two point five three something कुछ वैल्यू हमारी आ रही है। आ, तीन जीरो है हमारे पास, तो हम एक वैल्यू और शिफ्ट करके देख सकते हैं। तो कैसे करें, वन हंड्रेड टेन है तो टू फाइव थ्री एट समथिंग कुछ यहाँ पास में आ रहा है। ओके है, ठीक है। तो ये वैल्यू आएगा thousand into two point five three eight, तीन जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे अगर two five three eight something आपकी फ्रीक्वेंसी इसको सुनाई देगी, जो कि थाउजेंड से काफ़ी ज़्यादा है। और हमको मालूम था, ये पहले से हमने एज्यूम कर लिया था कि जो वैल्यू आने वाली है वो ज़्यादा ही आने वाला है। ओके है, ठीक है। सेकंड चीज अब देखते हैं हमारे पास में कि जब रॉकेट observer के पास में साउंड छोड़ रहा था, देखिए ये observer है और ये रॉकेट इधर से आ रहा था, तो ये इसको पढ़ के वापस गया होगा, गया होगा कि नहीं? गया। अब यहाँ पास में जब ये छोड़ते हुए आया तो यहाँ के एयर पार्टिकल्स को इसने कुछ तो साउंड दिया, और जब ये रिटर्न आया तो ये इसको पढ़ के इसको इंक्रीज कर दिया होगा, ठीक है। ये हमारा एजम्पशन बना के चल रहे हैं। प्लस जब इको होता है तो अगर मैं इस वाले साउंड, ये जो source है इसको अगर मैं जीरो ले लूं, क्यों? क्योंकि जो साउंड है इससे रिफ्लेक्ट होके आ रहा है। तो अगर मैं एज्यूम कर लूं कि ये जीरो है और ये साउंड वेव को इधर छोड़ रहा है, तो आप देखे भी होंगे कि जब पहाड़ों पे या दीवारों पे भी आप जोर जोर से बोले, ठीक है, भले आप मूव करते हुए जाएं, पर जैसे जैसे आप मूव करते हुए आगे जाएंगे वैसे वैसे साउंड आपकी इंक्रीज होती जाएगी। आप जितना तेजी से बोलेंगे उतना इंक्रीज होगा। तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि हम अगर स्टेशनरी पे हैं तो जो उस जगह से रिफ्लेक्ट होके आ रहा है वो, वो तो आपका मोशन में ही है। ये वेव जब पढ़ के आया तो ये तो मोशन में ही था, है कि नहीं? तो हम कुछ एजम्पशन लेके चलते हैं और हमारे पास में जो फ्रीक्वेंसी आएगी जो एफ ऑफ आर को पढ़ने वाली है ये वाला, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी जो आएगी वो तो रिफ्लेक्ट होके आएगी, तो रिफ्लेक्ट वाला फ्रीक्वेंसी लेंगे, तो ये एफ ऑफ जीरो लेने वाले हैं हम पहला। प्लस हमने अभी जो एक फॉर्मूला पढ़ा था, कौन सा formula, v plus V zero upon v plus V S वाला, इसको हम यूज करेंगे, ठीक है, दोनों मूव वाले, जिसमें एक स्टेशनरी पोजीशन पे था तो इसको हम क्या करेंगे, जीरो ले लेंगे। source को हम एज्यूम कर रहे हैं कि वो जीरो है, ठीक है, और इस फॉर्मूले का यूज करेंगे हम। तो इस पे ये आया था टू फाइव थ्री एट, वी जो था वो था थ्री थर्टी और वी जीरो, अब वी जीरो कितना था, वी जीरो मतलब कि observer से जो पढ़ के साउंड गया उसकी स्पीड कितनी थी। तो हम मान के चलते हैं कि जो लॉसेस हो रहे थे वो जीरो हो रहे थे, मतलब जिस जगह पे भी वो पड़ा उसने कुछ ऑब्जर्व नहीं किया, टोटली रिफ्लेक्ट कर दिया उसने, टोटली। तो अगर टोटल रिफ्लेक्ट कर दिया तो वेलोसिटी भी कोई चेंज नहीं आएगा, मतलब कि इसका वेलोसिटी भी 200 होगा, तो मान लीजिए कि 200 है और इसका 330, ठीक है। ये मैं बुक के हिसाब से कर रहा हूं, ठीक है। अगर हम अपना दिमाग लगाएं थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पास में, तो यहाँ पास में भी कुछ चांसेस हो सकते थे और फ्लिप करते टाइम पे, पर फ्लिप करते टाइम पे हमने कुछ भी ऐसा माइनस वाला टर्म यहाँ पास में नहीं लगाया था, तो यहाँ पास में भी हम नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली वो फ्लिप हो गया था, इसीलिए यहाँ पास में कोई माइनस टर्म का खेल ही नहीं है, ठीक है। फ्लिप तो हुआ है यहाँ पास में भी, पर वो हम लोग पहले से ही फ्लिप कर चुके हैं, माइनस वन वाला जो हो रहा था, ठीक है। तो इसको डायरेक्टली अब करते हैं तो ये आएगा टू फाइव थ्री एट और इसको सम करेंगे तो ये आएगा फाइव और three zero divide by three three zero, ठीक है, जीरो जीरो कैंसिल, फिफ्टी थ्री और थर्टी थ्री है। तो इसका आप कैलकुलेशन कर सकते हैं आराम से कि इसके कैलकुलेशन में कितना आ रहा है, ठीक है। तो हम कैलकुलेशन कर लें क्या, चलिए मैं कैलकुलेशन करके आपको इसका आंसर बताता हूँ डायरेक्टली।
तो इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो नियर अबाउट इसकी वैल्यू आएगी four zero seven nine point something कुछ इसकी वैल्यू आने वाली है। इसको आप कैलकुलेट करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका भी कितना आया, ठीक है। मैं इसको सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैथमेटिकल टर्म तो आपको बनता ही है, और नहीं बनता है तो प्रैक्टिस हो जाएगा, दोनों ही तरफ में आप ही का फायदा है, मेरा तो कोई फायदा नहीं है कैलकुलेट करने का, ठीक है। देखिए तो यहाँ पास करा तो कितना टाइम लग गया था, तो फालतू उस पर कोई टाइम वेस्ट करके फ़ायदा नहीं होता है। यहाँ पास में मेन है कि आपको समझ में आना चाहिए, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप ही का फ़ायदा है, नहीं करेंगे तो आप ही का नुकसान है। तो मैं तो कोशिश करूँगा ही कि आप ही का फ़ायदा हो हर तरीके से, तो ज़रूर आप इसको खुद से बना के देखिएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से ये हमारा टॉपिक भी यहीं पास में क्लोज होता है, इस चैप्टर का भी, और ये चैप्टर भी यहीं ख़त्म होता है, और ये बुक भी यहीं पास में अब ख़त्म होती है। अब हम लोग numerical पार्ट्स को करेंगे, ठीक है। तो numerical में देखिए एलेवेंथ वाले भी हैं और ट्वेल्थ वाले भी हैं, और अगर मैं एक को छोड़ दूँ एक को बढ़ाऊँ तो सही नहीं रहेगा, तो मैं इसको अल्टरनेट टाइम अल्टरनेट वे में करूँगा, ठीक है। तो एक दिन मैं इसका एलेवेंथ के numerical सॉल्व करूँगा और एक दिन ट्वेल्थ के numerical सॉल्व कर दूँगा, तो इसमें दोनों को प्रॉफिट हो जाएगा। देखिए हम लोग क्या करेंगे, चैप्टर वाइज इसको लेंगे, और हो सकता है कि एक चैप्टर में तीन चार वीडियो बन जाए या पांच भी बन सकते हैं, पर हम कोशिश करेंगे कि सिमिलर टाइप के न्यूमेरिकल्स को हम लोग नहीं लेंगे, पर कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम न्यूमेरिकल्स को हम टच कर पाएँ, जिससे आपको पेपर में भी इजी हो और आपको फीलिंग भी आए कि क्वेश्चंस जो हैं, जो हम जितना भी हम अभी तक पढ़े हैं थियोरेटिकल चीज़ें और numerical तो सॉल्व करते थे, पर अब हम लोग टोटली numerical सॉल्व करने वाले हैं, तो अब हमको बेसिक जो फंडे हैं हमारे वो क्लियर रहने चाहिए। तो जब भी आप न्यूमेरिकल्स के वीडियो देखें तो उस चैप्टर की थ्योरी को जरूर पढ़ लें, ठीक है, क्योंकि numerical सॉल्व करते टाइम पे थियोरेटिकल पार्ट समझाना सही नहीं रहेगा, क्योंकि हम थ्योरी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और जनरली ऐसा ही होता है कि numerical के जगह में हम थ्योरी को, कंसेप्ट को ही क्लियर करने बैठ जाते हैं और numerical वैसा का वैसा ही रह जाता है। तो एटलीस्ट जितना हम लोग पढ़े हैं, जब भी मैं वीडियो बनाऊं किस, किसी भी चैप्टर का, तो उसकी थ्योरी को आप जरूर पढ़ लीजिएगा एक बार वीडियो देखने से पहले, आपको पता चल जाएगा कि किस चैप्टर का मैं वीडियो निकालने वाला हूँ, ठीक है। तो जब भी निकालूंगा मैं, अभी जल्दी निकालूंगा, तो उस पर आप पहले से ही उसको जरूर पढ़ के रखेंगे, ठीक है। तो जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा तो इसके एक दिन पहले मैं नोटिफिकेशन डाल दूंगा, तो आप वीडियो देखेंगे तो आपको एक दिन पहले ही पता चल जाएगा कि हाँ इसका आने वाला है, तो इस चैप्टर को कम से कम आप रिवीजन करके बैठिएगा, तो आपको वीडियो में आसानी होगी, क्वेश्चन बनाने में भी हेल्प हो जाएगा। ओके है, ठीक है। और इस टॉपिक पे अगर कोई डाउट आता है आपको तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। इस वाले Numerical को अच्छे से सॉल्व करिएगा, ठीक है। कैलकुलेशन पॉइंट पे थोड़ी बहुत मिस्टेक होती है, मैंने भी काफ़ी दिनों बाद लगता है सॉल्व किया, इसलिए शायद ऐसा हो रहा होगा, ठीक है। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच पाए और इसका, इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा लोग बेनिफिट उठा पाएँ। और हमारे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।